हेलो एवरीवन, सभी को मेरी तरफ से नमस्कार और मैं आप सबका अपने चैनल पर स्वागत करती हूँ। आज हम पढ़ने वाले हैं चाइल्ड अब्यूज़ का पार्ट सेकंड, जो हमने khatna या FGM India के अंदर पढ़ना है। हमने इसका पार्ट वन जो पहले लेक्चर मैंने दिया था उसके अंदर हमने Female Genital Mutilation के बारे में पढ़ा था और वो हमने ग्लोबली कॉन्टेक्स्ट पर पढ़ा था। हमने समझने की कोशिश की थी कि एक्चुअली FGM क्या होता है। हमने डायग्राम के थ्रू देखा था कि FGM क्या है, उसके कितने टाइप्स हैं, और जो भी अभी हमारे व्यूवर्स हैं जो भी अभी आए हैं और उन्होंने उस वीडियो को नहीं देखा है तो मैं आपसे विनती करूंगी प्लीज़ इस वीडियो को यहीं पर रोक दें और पहले जाकर एक बार अच्छे से समझने के लिए इस वीडियो को, उस वीडियो को पहले जाकर एक बार देख लीजिए, ताकि आप लोगों को टाइप्स क्या-क्या हैं FGM के, FGM खुद क्या है, वो बातें समझ में आ जाए। उसके बाद यहाँ पर आइएगा, हम इसमें khatna को, खफज को India के कंटेक्स्ट में बात कर रहे हैं और आज हम देखेंगे कि FGM है, khatna है, खफज है या Female genital cutting है, वो India में कितना प्रोसेस करता है, कितना है या नहीं है। ठीक है, तो चलिए आगे बढ़ते हैं। आगे बढ़ने से पहले आप लोग सोच रहे होंगे कि ऐसे टॉपिक पर मैंने किसी आ, लेडी का या हीरोइन का Nursat जो भी इन्हें जानते होंगे, इनका फ़ोटो क्यों लगाया है। देखिए, ये अब हम आगे पढ़ेंगे, अब हम इनके बारे में जानेंगे, समझेंगे। ये एक बहुत ही प्रोमिनेंट फेस है, फर्स्ट ऑफ ऑल काफ़ी लोग इनको जानते हैं। दूसरी बात कि ये एक सर्वाइवर है FGM की, यानी कि ये विक्टिम नहीं बनी थी और इन्होंने खुद अपने मुंह से इस बात को एक्सेप्ट किया है। आगे आगे जब हम बढ़ेंगे, पढ़ते रहेंगे इस लेक्चर में, तो हम इनके बारे में जानेंगे। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। सबसे पहले FGM, Female Genital Mutilation या khatna भारत में है कितना। तो देखिए, हमने पिछले लेक्चर में पढ़ा था कि WHO का मानना है कि सब अफ्रीकन एरियाज़ हो गए या फिर इजिप्ट हो गया या सऊदी अरेबिया है या वहाँ की ट्राइबल सोसाइटीज़ जो जो हैं वहाँ पर छोटी लड़कियों के साथ, यंग गर्ल्स से क्या मतलब है, एज तो छः सात साल की थी, पाँच से पाँच साल से लेकर पंद्रह साल तक की एज के अंडर, तो बहुत रेगुलरली मतलब रोज़ रोज़ उनकी कटिंग होती है उनके जेनिटल एरिया में। बट ऐसा नहीं है कि सिर्फ ये वहाँ वहाँ होता है। देखिए, India में भी बहुत सारे ऐसे हमारे पास एग्जाम्पल्स हैं, हमें देखने को मिलता है कि छः से सात साल की लड़कियों का FGM यानी कि khatna भारत के अंदर, हमारे खुद के देश के अंदर हो रहा है। ठीक है, ये जो प्रैक्टिस है बहुत कॉमनली अगर हम देखें कि बहुत सामान्यतः कहाँ पाई जाती है तो मुंबई में पाई जाती है। मुंबई कहाँ पर है? महाराष्ट्र में है। और वहाँ पर भी ये किसके द्वारा की जाती है? कोई मिडवाइफ्स होती है, यानी कि खुद औरत के द्वारा एक औरत के ऊपर ही ये प्रैक्टिस परफॉर्म की जाती है, क्योंकि काफ़ी ओपननेस नहीं है। सेकंड चीज़, लोगों को नहीं पता है इसके बारे में ज़्यादा। अब मुझे भी नहीं पता था जब तक मैं इसके अंदर नहीं घुसी, मुझे ये टॉपिक नहीं समझा, जब तक मुझे भी नहीं पता था। और हमने पिछली बार देखा था कि रिलीजन में इसके रीजन्स थे, जहाँ जहाँ पर रिलीजन रीजन रीजन्स थे वहाँ पर इस्लाम की बात आती थी। तो यहाँ पर आया है कि मुंबई में भी ये जहाँ पर अभी भी कंटिन्यू है, मतलब आज के दिन भी ये छोटे बच्चों को डरा रहा है, वो है बोहरा कम्युनिटी और वो एक सब सेट है सिया। समझ में आई बात? तो अब ये इसका क्या मतलब हुआ? तो देखिए इस्लाम, इस्लाम एक रिलीजन है, ठीक है। मुस्लिम होते हैं जो, वो लोग वो इस्लाम को फॉलो करते हैं। जैसे हम हिंदू हैं तो हम क्या करते हैं, हिंदू रिलीजन, हिंदुत्व को फॉलो करते हैं। ऐसे ही मुस्लिम लोग आ, इस्लाम को फॉलो करते हैं। इस्लाम दो सबसेट में बटा हुआ है। फर्स्ट क्या है, सिया एंड सुन्नी, ये दो हैं। तो ये अलग अलग है, मतलब इस्लाम के भी जो लोग हैं, मुसलमान भी हैं, वो भी दो टाइप के हैं, एक सिया है एक सुन्नी है। तो जो ये बोहरा कम्युनिटी है वो सबसेट है सिया सबसेट, यानी कि वो आ, कौन है, इस्लाम का भी सिया सबसेट है और सिया सबसेट के लोग हैं वो लोग इस प्रैक्टिस को फॉलो कर रहे हैं बोहरा कम्युनिटी के अंदर, ठीक है। अब जो है अगेन हम लोगों ने पिछली बार सुना था कि पढ़ा भी था, सुना था, मैंने आप लोगों को बताया था कि जो जेनिटल पार्ट है वुमन की बॉडी का, उसे हराम की बॉडी माना गया है, यानी कि इमोरल लंप ऑफ फ्लैश माना गया। ये हम मैं आप लोगों को बता सकती हूँ, पहले भी बता सकती थी, अभी बता सकती हूँ कि ऐसा क्यों, बट मैं चाहती हूँ कि जो औरत या जो लड़की खुद इस पेन से, इस पेन के थ्रू उनको हुआ है, यानी इसको जो जिस जिस भी औरत ने इस पेन को एक्सपीरियंस किया है, क्यों ना आप लोग उसी के मुंह से ये बातें सुने। तो testimony है बहुत सारी, मैंने कुछ कुछ पॉइंट्स, कुछ कुछ छोटी छोटी वीडियोस यहाँ पर आप लोगों के लिए ऐड किए हैं, जहाँ पर खुद औरत जिन्होंने एक्सपीरियंस किया वो अपनी testimony बता रही हैं, वो बता रही हैं कि क्या दिक्कत है या क्यों है। तो प्लीज़ अभी देखना आगे बढ़कर उन्होंने और उन्हीं के मुँह से समझना कि इसे ऐसा क्यों बोला जाता है। नेक्स्ट देखते हैं, अगेन वही क्वेश्चन फर्स्ट वाला जो मैंने बोला था, आप लोगों के मन में ज़रूर आया होगा कि Nursat बारूचा का फ़ोटो क्यों। तो देखिए यही बात है कि एक तो ये बहुत फेमस फेस हो गया ना, बोहरा कम्युनिटी से बिलोंग करती हैं, जहाँ पर अभी हमने देखा कि FGM अगर India में कहीं पर प्रैक्टिस हो रहा है तो वो बोहरा कम्युनिटी में हो रहा है। और ये कहाँ से बेस करती हैं, कहाँ से बिलोंग करती हैं, उसी कम्युनिटी के बिलोंग करती हैं, उसी कम्युनिटी का एक पार्ट है। ये कौन है, एक्ट्रेस है बॉलीवुड में। अभी अभी इनकी एक नई मूवी आ रही है छलांग, लोगों ने आ, देखा होगा आ, पोस्टर या ट्रेलर जो भी है, मैंने ट्रेलर देखा। तो इनका जो फर्स्ट मूवी थी वो थी प्यार का पंचनामा, और उसमें काफ़ी एक डायलॉग भी आ, फेमस हुआ था। और उसके बाद इनकी और मूवीज़ आई, सी टू के स्वीटी जो भी था, मतलब ऐसे एक मूवी आई थी इनकी। और उनके बाद इन्होंने क्या किया था ना, अपने माँ बाप के साथ बैठकर एक interview दिया था FGM के बारे में, यानी कि इनके मम्मी पापा बैठे हुए थे, इकलौती लड़की है अपने माँ बाप की, यानी इकलौता बच्चा है, लड़की नहीं।
आ, तो इन्होंने बताया था कि इनके पेरेंट्स के साथ इन्होंने बताया था कि ये श्योर है कि इनको म्यूटिलेटेड नहीं किया गया है, यानी कि इनका Female जो जेनिटल एरिया है उसकी कटिंग नहीं की गई है। और इन्होंने ये बात भी बोली कि अगर इनको बेटी होती है कल को जाकर, इनकी शादी होती है जब ये आ, बच्चा करती हैं, तो अगर इनको बेटी होती है तो ये श्योर करती हैं कि उसको भी इस प्रैक्टिस से गुजरना नहीं पड़ेगा, यानी कि ये उस प्रैक्टिस में अलो नहीं करेंगी अपनी बेटी के ऊपर होने के लिए। ठीक है, ये इन्होंने इंटरव्यू में कहा है, इन्होंने इंटरव्यू दिया है हिंदुस्तान टाइम्स में। अगर आप लोगों को वो इंटरव्यू पढ़ना हो या देखना हो तो मैं आप लोगों को यूट्यूब का लिंक ऑफ कोर्स मेरे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में आपको मिलेगा और आप वहाँ से जाकर देख सकते हैं। उसके बाद इनसे पूछा गया कि उसी इंटरव्यू में इनसे एक सवाल पूछा गया था कि क्या आप, जैसे आपके घर पे कज़न ब्रदर्स हैं या कोई भी ऐसे लोग हैं जो भी ब्रदर्स हैं आपके, क्या उन लोगों को इस बात का पता है कि आपको म्यूटिलेट नहीं किया गया है? क्योंकि ये काफ़ी बड़ा रीज़न हो जाता है। हमें पता लगा था कि देखो ऐसे तो शादी भी नहीं होती है लड़कियों की अगर उनको सर्कमसाइज नहीं किया जाता या म्यूटिलेट नहीं किया जाता, उनकी कटिंग नहीं होती जेनिटल पार्ट की। तो इनसे ऐसे पूछा गया तो इन्होंने बताया कि देखिए इतनी ओपननेस नहीं है इनकी कम्युनिटी में, और ये भी ये थोड़ा ठीक है, इनका आ, इनकी एक स्टेटस है, इनके माँ बाप समझते हैं इन बातों को, और इसीलिए शायद इनको भी नहीं जाना जाना पड़ा, उस दौर से नहीं गुजरना पड़ा, उस दर्द को इनको सहन नहीं करना पड़ा। अब ये खुद फेमस है और ये इनमें इतनी हिम्मत है कि ये इस बात के बारे में बाहर आकर बात कर रही हैं। बट इतनी ओपननेस अगर हम बाद में देखते हैं तो वो नहीं है। तो आज तक ये खुद भी इनको नहीं पता है कि इनके कज़न ब्रदर्स हैं या कोई भी इनके जो फैमिली में बिलोंग करते हैं इनके फादर के सिवा आदमी, क्या उनको इनके बारे में पता है या नहीं पता है। तो ये इन्होंने अपने इंटरव्यू में बोला। उसके बाद इनकी मदर ने बोला कि देखिए जो पेन से वो खुद गई थी ना, जब इनकी माँ से पूछा गया कि आपने ऐसा क्यों नहीं किया, क्योंकि हर कोई ऐसा सुनने को मिला कि वहाँ पर होता है या फिर सर्वे के अकॉर्डिंग पता चला है, तो इनकी माँ ने बोला कि जिस दर्द जिस दुख से वो खुद गुजरी गुजरी थी, वो नहीं चाहती थी कि वही सेम दर्द उनकी बेटी को भी आ, सफ़र करना पड़े, उनकी बेटी को भी वो सेम दर्द सहन करना पड़े, और इसीलिए वो इस चीज़ के बिल्कुल खिलाफ है। इनके पिता ने भी बोला कि हाँ हम बिल्कुल खिलाफ हैं। और सबसे ज़रूरी बात, पहले भी हमने पढ़ा था, अभी भी कि रिलीजियस होते हैं, कारण होते हैं, बट और हमने देखा था कि रिक्वायरमेंट है कुरान के अकॉर्डिंग या इन सब चीज़ों से, तो बट यहाँ पर ये क्या बोल रहे हैं ना कि इनका मानना है या इनका बोलना है कि देखो कुरान में ऐसा नहीं माना गया है, ऐसा नहीं बोला गया है कि आप जाओ और Female Genital Mutilation करो, ठीक है, या फिर khatna परफॉर्म करो, ऐसा कुरान नहीं बोलता है। और ये बहुत ज़रूरी बात है समझने के लिए कि कहाँ पर कमी रह गई है, क्या हमारे कुछ जो मौलवी हैं वो झूठ बोल रहे हैं या समाज में गलत बातें फैलाई जा रही हैं या फिर ये ठीक है, तो इस पर थोड़ा सा ध्यान देने की ज़रूरत है अभी समाज में। तो अभी मैं आप लोगों के सामने एक testimony चालू करने वाली हूँ, उसे सुनिए।
सात साल के हुए होंगे तो एक दिन स्कूल से आए थे तो मम्मा ने कहा कि ये पड़ोस की एक और लड़की थी कि इनके साथ जाओ, इनकी बेटी की बर्थडे है, तो बुलाया बच्चों को, लेके गई और अंदर लेके गई कमरे के अंदर वो कमरा था और वहाँ जाके कहा कि अच्छा बैठो और सो जाओ। क्यों सोएंगे बच्चे कहाँ हैं? हाँ सो। उन्होंने यूँ पकड़ा, फिर अंदर <clears throat> garment से निकाल दिए और क्या किया, हम रो रहे थे बुरी तरह से। कहा घर जाओ और मम्मी को कहा कि क्या किया और कहाँ भेजा था। कुछ नहीं, मैं अभी घी लगा देती हूँ। उन्होंने गरम घी किया और वो लगाया, हल्दी और घी, बस ये हुआ था उस वक्त।
नेक्स्ट चलते हैं कि कहाँ होता है। testimony आप लोगों ने समझ लिया है, मैंने भी आप लोगों को पढ़कर सुनाया था। बट बात यह है ना कि जब इंसान, जब कोई खुद अपनी आप बीती बताता है ना, तो वो लोगों को ज़्यादा पता चलनी चाहिए, ठीक है। और हमें इससे एक सोच का भी पता चलता है कि कम्युनिटी में एक्चुअली सोच क्या है। चलिए आगे, कहाँ होती है दाऊदी बोहरा कम्युनिटी? अगेन सबसेट है सिया इस्लाम का। हमने पता पता चला कि सिया इस्लाम क्या होता है, सुन्नी और सिया दो टाइप के हैं इस्लाम में। यहाँ पर बहुत सारे जो इस कम्युनिटी के लोग रहते हैं ना India के अंदर और पाकिस्तान में रहते हैं, यमीन में रहते हैं, ईस्टर्न अफ्रीका में रहते हैं, पर जो India के अंदर रहते हैं वो स्पेसिफिकली, यानी कि जो बिल्कुल माना जाए ना कि हाँ एक जगह रहते हैं, कि बहुत ज़्यादा एक जगह रहते हैं, वो है महाराष्ट्र। और महाराष्ट्र में भी मेन कहाँ पर है? मुंबई में, ठीक है, मुंबई में है इनका मेन जहाँ पर ये रहते हैं। और जो दूसरा बोहरा सेक्ट है, यानी कि इन्हीं से बहुत सारे बोहरा सेक्ट हैं, ये दाऊदी बोहरा हैं और इन्हीं में अलग से हैं जैसे सुलेमानी बोहराज या अलावी बोहराज, वो भी उनकी भी रिपोर्ट ऐसे पता चली है कि वो भी FGM की प्रैक्टिस करते हैं। अब एक सर्वे हुआ था जो कि we speak out के सर्वाइवर ने एक मूवमेंट को लेड किया था, उन्होंने चलाया था FGM को ख़त्म करने के लिए, और उन्होंने सर्वे किया था और इस सर्वे के अकॉर्डिंग ये बात पता चली थी कि देखो बोहराज में तो ये प्रैक्टिस बंद नहीं हुई है, इसे बंद नहीं किया गया, पर कुछ जगह पे जैसे केरला सुन्नी है, यानी कि जो केरला में सुन्नी लोग रहते हैं, ये सिया है वो सुन्नी है, यानी कि दोनों के दोनों सबसेट में परफॉर्म होता है, ऐसा नहीं है ठीक है कि एक ही सबसेट कर रहा है दूसरा नहीं कर रहा है, यानी कि इस्लाम सिया सुन्नी दोनों कर रहे हैं। उनकी फैमिलीज़ में भी उनको शायद कुछ हद तक इनको रोका गया है, ठीक है, वहाँ पर भी ये चलता है।
अनलाइक जैसे बोहराज में क्या होता है कि पाँच से छः या पाँच छः या सात साल की उम्र में लड़कियों के साथ ये होता है, या दस साल तक मैक्सिमम, मैंने बताया था आप लोगों को पिछली वीडियो में कि दस तो होता ही है, ठीक है, दस साल तक आपकी उम्र हो जाती है, बट हो जाता है चार से पाँच की उम्र में शुरू हो जाता है कि वहाँ पर होता है। पर जो केरला के ये सुन्नी लोग हैं ना, इनमें क्या होता है, टोडलर एज में क्या जाता है। टोडलर एज क्या होती है, टोडलर एज मतलब बच्चे होते हैं, बच्चे का क्या हुआ कि जब बच्चा पैदा होता है ना तो वो सीधा एकदम से चलना शुरू नहीं करता। अगर वो चल रहा है तो वो आ, माना जाएगा कि ठीक है बच्चा है, बट अगर वो अपने पैरों पर नहीं चल रहा और अपने घुटनों के सहारे चल रहा है, देखा होगा आप लोगों ने कि वो अपने हाथों को नीचे रखकर घुटनों के सहारे चलता है, उसे बोलते हैं टोडलर एज। कितनी एज होगी अप्रोक्सीमेटली, दो तीन साल के बच्चे चलते हैं ऐसे। उसके बाद तो बच्चे उठकर अपने पैरों पर, दोनों पैरों पर चलना शुरू कर देते हैं। तो उस एज में ये परफॉर्म किया जाता है, किया जाता है सुन्ना में, केरला ही सुन्ना में, केरला के अंदर। अब वही क्यों, इस रीज़न पर हमने बात की थी, बट इंडिया में क्या इसका कंटेक्स्ट है तो उसे देख लेते हैं। तो जो एक पढ़ी लिखी औरत है उन्होंने अपने <clears throat> testimony में बताया कि देखिए जो उनके प्रॉफिट है ना, उन्होंने उनको बताया था कि khatna ज़रूरी है क्योंकि जो औरत होती है उनमें जो सेक्सुअल अर्ज होती है, यानी कि जो सेक्स करने की इच्छा होती है वो एक मर्द के मुकाबले, एक इन आदमी के मुकाबले ज़्यादा होती है। और इसीलिए जो औरत की सेक्सुअलिटी है उसको कर्ब करने की, उसको थोड़ा सा मतलब कम करने की ज़रूरत होती है। और इसीलिए लोग को, लोगों को क्या करना पड़ता है, बाहर जाना पड़ता है, उनको आ, मुश्किल काम करना पड़ता है, हार्डवर्क काम करना पड़ता है, और वो हर समय अपनी पत्नी के साथ सेक्स नहीं कर सकते दिन में। तो ये कारण माना गया है कि वुमेन को क्या करना चाहिए, khatna करवाना चाहिए। अगर वो ऐसा नहीं करवाती हैं तो हो सकता है कि वो प्रोस्टिट्यूट में टर्न हो सकती। देखिए ये ऐसी औरत बोल रही है जो पढ़ी लिखी है, ऐसा नहीं है कि वो एजुकेटेड नहीं है। प्रोस्टिट्यूट क्या होता है, वैश्या, जिसे हिंदी में वैश्या के नाम से जाना जाता है। तो ऐसे ये कुछ रीज़न दिए जाते हैं जो मुझे तो नहीं समझ में आ रहे कि इनसे क्या मतलब है क्या नहीं। आप लोगों को आए तो आ, मुझे भी बताइएगा, पर मुझे बिल्कुल अच्छा नहीं लग रहा है ऐसे रीजन्स को पढ़ के। मेरी पर्सनल चॉइस है कि मुझे बिल्कुल भी पसंद नहीं आ रहे। अब यहाँ पर एक स्पिरिचुअल लीडर नाम है जिनका दाऊदी बोहरा से ये बिलोंग करते हैं, इनका नाम है सैयदनी मुफद्दल सैफुद्दीन। इन्होंने 2016 में बोला था। यहाँ पर मैंने एक वेब पेज की फ़ोटो दी गई है, यहाँ पे मैंने दी है आप लोगों के लिए, यहाँ पे आप इनकी फ़ोटो देख सकते हैं, इनका नाम और इनके बारे में सब कुछ आप पढ़ लीजिएगा इसको रोक के, या फिर गूगल पर विकीपीडिया पर जाके आप वहाँ पर भी इनके बारे में देख सकते हैं। तो इन्होंने 2016 में एक बोला था कि जो हमारी ये धार्मिक किताबें होती है ना, जो बुक होती है, उनमें हजारों साल पहले ये बात लिखी गई थी कि दोनों मेल और Female को ये रिलीजियस प्योरिटी के लिए FGM करवाना ज़रूरी होता है। जी हाँ, आदमियों में भी FGM नहीं बोल सकते, फिर उसको एम जी एम बोलेंगे, मेल जेनिटल कटिंग, जो कि वो बिल्कुल पैदा होते ही हो जाती है, उनका इस तरीके से नहीं होता है और शायद इतना पेनफुल भी नहीं होता है। पर उसके बारे में भी हम वीडियो लेके आएंगे, समझेंगे कि वो किस कंटेक्स्ट में किया जाता है और क्यों होता है और सब पर होता है या नहीं होता है, ठीक है। तो ये प्योरिटी के लिए, यानी कि धार्मिक जो उनकी पवित्रता है, उनकी प्योरिटी है, साफ़ सफाई होनी चाहिए, उसके लिए ये बहुत ज़रूरी है। और अगली आप एक testimony सुनिए अगेन।
असल में इसके पीछे जो खास मोटिव वो ये है कि लड़कियां जो है किसी के साथ भाग नहीं जाए या बिफोर मैरिज कहीं सेक्स ना करे, तो उसमें सेक्स फीलिंग ना आए कि वो हस्बैंड के अलावा और किसी सेक्स कर रहा है, उसको रोकना है। और अगर कभी ऐसा किसी के साथ केस होता था कि कोई लड़की किसी से लव में है मतलब, तो उसके बस यही कहते थे कि इसकी khatna नहीं हुई क्या, इसकी khatna नहीं हुई थी क्या, या khatna बराबर नहीं हुई होगी इसीलिए उसने ऐसा कदम उठाया है। ये ये डर पेरेंट्स को दिखाते हैं और इसीलिए वो बच्चे को अपने कंट्रोल में रखने के लिए, डिसिप्लिन में रखने के लिए कुछ भी रहा होता होगा कंजर्वेटिव सोसाइटी में तो उसको फॉलो करते हैं।
तो देखिए, ऐसे ऐसे कारण आ जाते हैं कि अगर आपको एक उम्र होने के बाद किसी इंसान के प्रति अट्रैक्शन होता है या आपको प्यार हो जाता है तो आपके माँ बाप पे ये क्वेश्चन उठता है कि उसका khatna अच्छे से नहीं हुआ होगा। वही बात आ गई ना कि क्लिटरस को रिमूव करो और किस लिए करो, ताकि सेक्सुअल डिज़ायर ख़त्म हो जाए। तो इस पे कमेंट मैं नहीं करना चाहूँगी। अभी हमने इस टॉपिक पे पहले बात की है इस पोर्शन के ऊपर। अब देखते हैं कि क्यों, हाउ, कैसे होता है, क्यों नहीं, सॉरी, हाउ, कैसे। तो सबसे जो सैड रियलिटी है, यानी कि सबसे जो बुरी बात है, बहुत दुखदायक बात है, वो ये है कि ये जो सबसे बड़ा पेनफुल प्रोसेस होता है ना, ये एक लड़की पर एक औरत के द्वारा ही किया जाता है, यानी एक औरत ही इस प्रोसेस को दूसरी औरत के ऊपर करती है। और जो बहुत सारी औरतें हैं जो जिनका कट हो चुका है जेनिटल एरिया, जिनके ऊपर ये FGM प्रैक्टिस हो चुकी है, वो अपनी माँ को ही इसके लिए ब्लेम करती हैं। हालांकि जब तक वो रियलाइज़ करती हैं कि वो खुद इसकी विक्टिम रही हैं, इस ट्रेडिशन की, इस परंपरा की, तब तक। अब एक testimony है, एक किसी ने बोला था, एक विक्टिम है, हिंदुस्तान टाइम्स में ही ये बोला गया है कि वहाँ पर बहुत पेन था, मुझे बहुत दर्द हो रहा था और मैं रो रही थी। मुझे पता था कि यहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ होती है जिसे khatna बोला जाता है, और मुझे ये भी पता था कि उसकी मेन इंटेंशन यही है कि जो औरत की सेक्सुअल डिज़ायर्स है उनको कर्ब किया जाए, उनको थोड़ा कम किया जाए। तो जो पहला टारगेट था ना, मेरा गुस्से का जो सबसे पहला टारगेट था, मुझे दर्द हो रहा था उसके कारण जो मेरा सबसे पहला टारगेट था वो मेरी माँ थी, क्योंकि मुझे वहाँ पर भेजने वाली कौन थी, मेरी माँ थी। वो चाहती तो शायद ऐसा नहीं होता।
और जब हम इसी के थ्रू में एक माँ की testimony सुनते हैं कि एक माँ का क्या आ, बोलना है इस बात पर, तो वो बोलती हैं कि देखो ये मैंने अपनी बेटी के साथ किया, मैंने उसे भेजा, वो इस कारण से भेजा क्योंकि ये मुझे बताया गया था एक कस्टम है, ठीक है, घर में और बड़ी औरतें होती हैं, उन्होंने बोला कि ये कस्टम है और इसलिए मैंने भेजा और मेरी कोई बुरी इंटेंशन नहीं थी उसको भेजने के लिए। तो बात यही है कि सबसे बड़ी दिक्कत है ओपननेस की, कि ओपननेस नहीं है, बातचीत नहीं कर रहे हैं, जो परंपरा चली आ रही है वही औरतें दूसरी औरत को बता रही हैं ऐसा करना ज़रूरी है। हमारे यहाँ पर तो मेंस्ट्रुअल पीरियड्स के बारे में भी ओपननेस नहीं है, हम लोग नहीं बता पाते हैं अपने पेरेंट्स को। बहुत सारी मेरी सोसाइटी मैं जहाँ से बिलोंग करती हूँ वहाँ पर तो बिल्कुल ही नहीं खुलकर बात कर सकते हैं। तो जब मेंस्ट्रुअल ब्लड के बारे में हम बात नहीं कर सकते हैं, मेंस्ट्रुअल प्रैक्टिस के बारे में, मैं पीरियड्स के बारे में, तो ये तो बहुत बड़ी, मैं समझ सकती हूँ कि एक लड़की होकर कैसा कितना बड़ा टॉपिक होगा। बट देखिए चेंज अगर हमें लाना है, कोई भी चीज़ अगर हमें सुधारनी है ना, तो उसके लिए सबसे पहले हमें उस चीज़ के बारे में बात करनी होगी। तो आगे देखते हैं।
क्या चीज़ थी मैं नहीं समझ पाई और कभी ध्यान भी नहीं दिया था। अब जब थोड़ी सी अक्ल आई तो अब सोचने लगे हैं कि करते क्या है। तो अब वो कोई बताने वाला नहीं है, जो लेडी करते थे वो तो नहीं रहे जिन्होंने हमारी की थी। तो अब क्या चीज़ रिमूव करते हैं मुझे तो अभी भी सही मालूम नहीं, I am not clear about it. और कभी खुल के डिस्कशन कभी हुआ भी नहीं है कि जैसे हमारे यहाँ वाज होती है इतनी लंबी चौड़ी सब चीज़ें उसमें बताते हैं, तो कभी इसके ऊपर रोशनी डाले कि कोई बताए कि भाई है क्या चीज़, क्या लॉजिक है, क्या इसके पीछे साइंस है, क्या इसके अंदर जो है फिजियोलॉजी, वीमेन फिजियोलॉजी के ऊपर इसका असर पड़ता है। तो किसी ने भी डिटेल में कभी बताने की कोशिश नहीं। चल रहा है जो चल रहा है।
नेक्स्ट टॉपिक कि अभी तक क्या इसके बारे में कोई आवाज़ उठी है? अगर हमें टेस्टिमनीज पता चल रही हैं तो ऑफ कोर्स इसके बारे में आवाज़ें उठी हैं, इसलिए मैं बार बार आप लोगों को फील कराने की कोशिश कर रही हूँ, इसलिए बार बार उन औरतों का दर्द समझाने की, सुनाने की कोशिश कर रही हूँ कि कैसा उन लोगों को फील होता है। तो एक ऐसी उनमें से औरत है मासूमा रनालवी, उन्होंने अपनी खुद की पर्सनल स्टोरी को बताया है अगेन हिंदुस्तान टाइम्स के साथ, और उन्होंने वहाँ पर बोला है, काफ़ी अच्छे से बताया उन्होंने कि जो मेरी माँ थी ना, उन्होंने मुझे बोला कि बेटा मेरे पास आओ, ठीक है, मैं तुम्हें बाहर लेके जाऊंगी और कुछ चॉकलेट्स वगैरह दिलाऊंगी। मैं बहुत खुश हो गई और उनके साथ चली भी गई। देखिए बच्चे जो होते हैं ना वो ऐसी चीज़ों में खुश हो जाते हैं, इसलिए एज ए माँ बाप या एज ए बड़े बहन भाई हमारा ये फ़र्ज़ बनता है कि हम बच्चों को बताएं।
कि बेटा आपके साथ कुछ बुरा ना हो, तो ऐसे कोई चीज़ों का अगर आपको कोई लालच दे रहे हैं, कोई बाहर से लोग हैं, देखिए तो घर की बात है, बाहर ऐसा चाइल्ड अब्यूज़ का अगर हम टॉपिक करें तो उस पर ये बात का ध्यान रखना बहुत ज़रूरी है कि बच्चों को समझाया जाए कि ऐसे ना जाए किसी के साथ। खैर वो उसकी माँ थी, वो उसके साथ खुश होकर गई। वो उन्हें जो उनकी माँ थी वो एक बोहरी मोहल्ला में लेके चली गई। बोहरी मोहल्ला के बारे में हमने पढ़ा था, कहाँ है, मुंबई में है। वहाँ पर वो एक ऐसी बिल्डिंग में लेके गई आ, उसको जहाँ पर अंधेरा था और जहाँ पर नब्बे परसेंट लोग जो थे उस कम्युनिटी में जहाँ पर वो उसे लेके गई थी मोहल्ला में, वहाँ पर वो बोहराज ही रहते थे। ठीक है, अब ये बताती है कि मुझे याद आता है कि वो मुझे एक कमरे में लेके गए थे और उन्होंने क्या किया, कमरे में जाने के बाद जो भी वहाँ के कर्टेन्स थे उनको बंद कर दिया, यानी कि जो पर्दे वहाँ पर लगे हुए थे उनको खींच दिया, उनको बंद कर दिया। उन्होंने मुझे बोला कि बेटा लेट जाओ, और जैसे एक अच्छे बच्चे होते हैं, ओबीडियंट चाइल्ड होता है, मैं उसकी तरह लेट गई। मेरी दादी मेरे साथ थी, उन्होंने मेरा हाथ पकड़ा हुआ था और एक ओल्डेस्ट वुमेन यानी कि अधेड़ उम्र की बूढ़ी औरत जो है वो आई मेरे पास, उसने मेरी पैंट को उतारा। मैंने रोना शुरू कर दिया। बच्चे हैं, नहीं समझ में आया कि इनके साथ क्या हुआ, इन्होंने रोना शुरू कर दिया। इनकी दादी ने इनको बोला कि बेटा डरो मत, ये जिफी, यहाँ पर जिफी वर्ड का यूज़ किया गया है, यानी कि ये सेकंडों में ख़त्म हो जाएगा, तुम डरो मत, कुछ नहीं होगा, मैं तुम्हारे साथ हूँ। मैं दर्द में कांप रही थी, मुझे रोना आ रहा था बहुत। मैंने, उन्होंने यानी कि ये अपनी कहानी बता रही है, इन्होंने बताया कि मुझे मेरे ऊपर एक बहुत ही शार्प, बहुत ही तीखी जो चीज़ होती है वो मेरे ऊपर चली, मुझे बहुत दर्द हुआ। उन्होंने कुछ काले रंग का पाउडर मेरे जेनिटाइल एरिया के ऊपर लगाया और मैं घर आई। और आने के बाद मैं रोई, रोती रही और रोती ही रही। समझे कि मैं रोई रोई और रोती ही रही, इनको इतना दर्द हुआ। आ, उसके बाद कि सच में बार बार मैं इस टॉपिक पर बात कर रहे हैं कि प्रॉब्लम आखिर कहाँ पर है। तो प्रॉब्लम अगर मैं देखूं तो मेरे अकॉर्डिंग तो ओपननेस नहीं है, खुलकर कोई बात नहीं कर रहा है इस टॉपिक के ऊपर, प्रॉब्लम यहीं पर है। नहीं पता है लोग, जिन लोगों के साथ, जिन औरतों के साथ ये हुआ उन्हें खुद नहीं पता है कि क्या, कैसे कटिंग हुई, कितना हुआ, कितना कब हुआ। तो उनको शायद धुंधली धुंधली उनकी यादें हैं क्योंकि छोटी उम्र में हुआ। उनके साथ भी उनको अच्छे से नहीं बताया गया है कि बेटा तुम्हारे साथ हुआ क्या, उनको भी बहका दिया जाता है। तो ओपननेस की बहुत ज़रूरत है। जब हम इस पर बात करेंगे हमें समझ में आएगा कि दिक्कत कहाँ पर है। अगेन देखिए वो बात आई ना कि आ, वो लोग बोल रहे हैं, आ, उनके माँ बाप के साथ Nursat के माँ बाप ने बोला कि देखो कुरान में कहीं ऐसा नहीं है कि ज़रूरत है। अगर हम यहाँ पर ओपननेस लाएंगे तो इस मुद्दे के ऊपर आगे पढ़ाई होगी, इसके बारे में लोग सोचेंगे, इसके बारे में खोज करेंगे, सर्च करेंगे और उसके बाद ही रिजल्ट निकल के आएगा कि क्या सच है क्या सच नहीं है। ठीक है, तो यही प्रॉब्लम है कि ओपननेस नहीं है।
आगे देखते हैं कि अपोजिशन कितना हुआ है, इसके बारे में कौन कौन खिलाफ हुए हैं, क्या कोई लोग बाहर आए हैं, तो जी हाँ बिल्कुल आए हैं। नवंबर 2011 में एक बोहरा की औरत थी, उन्होंने एक ऑनलाइन पिटीशन दायर की। एक जो प्रॉफिट थे या जो मौलवी थे, प्रॉफिट नहीं मौलवी थे, रिलीजियस लीडर हैं दाऊदी बोहराज के, उनके खिलाफ बैन करने के लिए FGM, जिनका नाम है मोहम्मद बुरहानुद्दीन। तो उनके एक स्पोकमैन ने बोला था कि देखिए बोहरा की जो औरतें हैं ना, उनको समझना चाहिए कि हमारा धर्म है वो इस चीज़ को मानता है, वो इसकी डिमांड करता है और उन्हें बिना किसी, बिना कोई तर्क वितर्क किए इसको फॉलो करना चाहिए, इसके खिलाफ नहीं उठना चाहिए। तो ऐसा उन्होंने बोला था इस खिलाफ इनके, इसलिए एक बोहरा की औरत ने इनके खिलाफ ऑनलाइन पिटीशन डाली। आ, उसके बाद क्या होता है कि दो मुंबई बेस्ड ग्रुप थे, साहियो और we speak out. We speak out का हमने सर्वे भी देखा था। उन्होंने कैंपेन लॉन्च किया फरवरी के अंदर, उन्होंने कैंपेन को जारी किया 2016 में, और उनका नाम उन्होंने बोला कि ईच वन रीच वन, ठीक है, हर कोई हर किसी के पास पहुंचो। ये कैंपेन का उन्होंने नाम दिया, उनको प्रमोट किया इस कैंपेन को कि ऐसे ही जेनेटाइल कटिंग के बारे में वो थोड़ा इसके ऊपर कन्वर्सेशन कर सके, खुलकर बाहर निकल के आए तो शायद कुछ चेंज हो सके। अगेन एक बार ऑनलाइन सर्वे हुआ बोहरा औरतों का ही, उसमें सहायों ने ये फाउंड किया था। देखिए दो ग्रुप थे ना सहायो, एक ये है सहायो ग्रुप, और सहायों ने ही ये फाउंड आउट किया कि जो khatna है जिसमें से 80% लड़कियों के ऊपर जो khatna हुआ है, जितने भी पार्टिसिपेंट्स वहाँ पर थे उनको ये हुआ है लगभग 6 से 7 साल की उम्र के बीच, यानी कि जब वो 6 या 7 साल की उम्र की थी उस समय पर 80% जो औरतें थी उनको उनको khatna उनके ऊपर परफॉर्म हुआ है। अब जब उन्होंने पूछा होगा कि देखिए सर्वे होता है, तो उनमें से जब उन्होंने पूछा होगा जितने भी टोटल नंबर थे, जितनी भी औरतें थी, उनमें से 81% औरतें या लड़कियां ये चाहती थी कि khatna की प्रैक्टिस है वो बंद हो, ये जारी ना रहे, उनके ऊपर हो गया। वो नहीं चाहती कि उनके आने वाले बच्चे, बहन या कुछ और औरत जो उनके घर में हो उनके ऊपर ऐसा परफॉर्म हो, वो नहीं चाहती। यानी कि इक्यासी परसेंट बहुत बड़ा नंबर हो जाता है, ठीक है। अब अगर देखिए और कोई कारण हो सकते हैं, 19% जो रह गई हैं वो लोग क्यों नहीं आई, सोच का कारण हो सकता है। ऐसा नहीं है कि सब लोग अपोजिट ही हैं, 3-4% जितने भी परसेंट और औरतें हैं जिनके ऊपर ये कस्टम, मतलब इतने सालों से अगर कुछ चीज़ हो रही है, उनके माँ बाप ने उन्हें बताया है, बाप ने तो नहीं बट अगर उनकी माँ ने, दादी ने उनको कुछ बातें बताई हैं तो वो उनके जहन में बस गई हैं। तो वो होता है ना कि वही डर के नाम की कि एक रीज़न ये भी है कि आ, अगर आप लोग khatna नहीं कराएंगे तो आपकी बच्चा अंधा पैदा हो सकता है, ऐसे ऐसे कारण आपके पति की मृत्यु, वही डर जैसा माहौल बना दिया गया है ना सोसाइटी के अंदर, डर बन गया उनके मन के अंदर, तो ऐसे ऐसे और भी कारण हो सकते हैं। 2016 में एक दाऊदी ग्रुप की औरतें थी, उन्होंने फिर से एक ऑनलाइन पिटीशन डाली FGM को बैन करने के लिए, और उन्होंने इसको सबमिट किया जो हमारी उस समय की India women and child development की मिनिस्टर थी मेनका गांधी जी के पास।
उसके बाद हम देख सकते हैं कि देखो यहाँ पर औरतें आई हैं, जैसे कि देखिए आई अपोज khatna, यहाँ पर फिर से ये एक लेडी है वो बोल रही है I oppose female genital mutilation, it's inhuman, ये इनह्यूमन है यानी कि ये बहुत बुरी चीज़ है। अगेन यहाँ पर फिर कुछ औरतें हैं कि नोट मेरी बेटी नहीं, FGM को ख़त्म करो। अब यहाँ पर ये भी देखने की बहुत अच्छी बात है कि ये देखिए यहाँ पर कुछ लड़कों ने भी, कुछ आदमियों ने भी इसमें हिस्सा लिया और जो बोल रहे हैं कि देखिए मैं बोहरा से ही हूँ और मैं khatna को अपोज करता हूँ। ये फिर बोल रहे हैं कि khatna का मतलब है चाइल्ड अब्यूज़, और ये यहाँ पर इन्होंने लिखा है कि मैं बोहरा कम्युनिटी से हूँ और मैं khatna को अपोज करता हूँ India में। अगेन इन्होंने अपना फेस नहीं दिखाया है, बट यहाँ पर एक आदमी है, उन्होंने लिखा कि मैं बोहरा कम्युनिटी से हूँ, मैं एक बोहरा हूँ, मैं एक पिता हूँ और मैं khatna के खिलाफ हूँ। khatna यानी कि Female Genital Mutilation के मैं खिलाफ हूँ। तो ऐसे लोगों ने अपोज किया है इसको। आ, आगे चलते हैं, रिजल्ट क्या हुआ इन अपोजिशन का, मूवमेंट हुए हैं, पिटीशन हुई है। तो देखिए 2017 में मई के महीने में एक पब्लिक इंटरेस्ट लिटिगेशन को फाइल किया गया था, पीआईएल केस को, और वो सुप्रीम कोर्ट तक पहुंचाया गया। इस केस में जो फाइल किया गया था ये सुनीता तिवारी के द्वारा किया गया था, जो कि एक दिल्ली के ही रहने वाली वकील हैं, और उन्होंने इसको किया था कि देखिए FGM को बैन कीजिए, ये उस कारण से इसे आ, फाइल किया गया था केस को। फिर एक एडवोकेट आते हैं जो क्लेम करते हैं कि देखिए जो ये khatna है ना ये वायलेंट करती है, यानी कि वायलेंट करती है जो बच्चों के राइट है ना उनको। अंडर आर्टिकल 14 यानी कि जो आर्टिकल 14 है उसके अनुसार राइट टू इक्वालिटी यानी कि समानता के अधिकार का ये खनन करती है। वायलेट का क्या मतलब हुआ, खनन कर रहे हैं, उसको तोड़ रहे हैं। आर्टिकल 21 राइट टू लाइफ है जो यानी कि जीवन का अधिकार है उसके भी ये खिलाफ है, हमारे जो संविधान में हमें बताया गया है। उसके बाद आ, दूसरे लॉयर हैं जो उनका कहना था कि देखिए ये सब बातें तो ठीक हैं, पर अगर हम इस पे बात कर रहे हैं तो बात यह है कि जो खफज है ना वो बहुत ही इम्पोर्टेंट पार्ट है कम्युनिटी के रिलीजन का, धर्म का, और हमारे ही इसी संविधान ने हमें आर्टिकल 25 और 26 दिया है जिसमें ये बोला गया है कि आप अपने धर्म है यानी कि जो आपका कोई भी धर्म है तो उसकी प्रैक्टिस का आप लोगों को अधिकार दिया जाता है। तो ये इसका अपोजिशन हुआ था सुप्रीम कोर्ट के अंदर। नेक्स्ट सितंबर 2018 में आ, सुप्रीम कोर्ट ने अगेन एक पीआईएल को रेफर करते हुए पांच जजेस का कॉन्स्टिट्यूशन बेंच बिठाया और वहाँ पर उन्होंने दाऊदी बोहराज में रहने वाली औरतों के इस मुद्दे के ऊपर बात करने की आ, अपील जो है उनको स्वीकार किया। नवंबर 2019 में क्या होता है कि सुप्रीम कोर्ट ने डिसाइड किया कि ऐसा कुछ रिजल्ट नहीं निकल पाया है और इस इशू को, FGM को जो बैन का इशू है उसको एक बड़े बेंच को सौंप दिया जाता है। तो उन्होंने सात जजेस का बेंच बना बैठाया और उनको इसको एग्जामिन करने के बारे में बोला कि देखिए आप क्या है। और इसके साथ साथ क्योंकि जब हम FGM की बात कर रहे हैं तो ये चाइल्ड अब्यूज़ का तो मामला आता ही है, बट सुप्रीम कोर्ट ने बोला कि इसको चाइल्ड अब्यूज़ के साथ साथ क्या करना है, वुमन के राइट्स के साथ भी इसको जोड़ कर रखना है, ताकि हम उस कंटेक्स्ट में भी इसे समझें, क्योंकि है तो लड़की, है तो वुमन, औरत है ना। और बहुत सारी ऐसी औरतें हैं जिन जिनके ऊपर ये हुआ है, वो नहीं चाहती हैं, जो 18 प्लस हो चुकी हैं, जो नहीं चाहती हैं ऐसी कोई भी उनके साथ ऐसा कुछ भी हो, ठीक है। तो इसको ऐसा माना गया। और आखिर में जब कोर्ट का रिजल्ट आया, जो उन्होंने बताया, तो उन्होंने बोला कि FGM जो है वो एक कल्चरल इशू है, ना कि रिलीजियस। और इसका मतलब ये हुआ कि अभी तक हमारे India में, हमारे देश में FGM पर बैन नहीं लगा है। आगे बढ़ते हैं, इसके हेल्थ रिस्क क्या है या फिर इसका कॉन्सिक्वेंसेस, इसके रिजल्ट क्या निकल के आते हैं। फिजिकल शॉर्ट और लॉन्ग टर्म्स में होते हैं, बहुत दर्द होता है, शौक में चला जाता है बच्चा कि ट्रस्ट इश्यूज होने लग जाते हैं कि खुद मेरी माँ या मेरी दादी ने मुझे इतना दर्द क्यों दिया, उन लोगों वो लोग मुझे ऐसे क्यों लेके गए। यूराइन इन्फेक्शन होते हैं, रिटेंशन होती है, डेथ, बहुत सारे केसेस में। देखिए एक केस स्टडी है, ये एक स्टडी है आ, जो कि डॉक्टर रोजमेरी मबूरा के द्वारा दी गई है, जो कि खुद एक गायनेकोलॉजिस्ट हैं। अब गायनेकोलॉजिस्ट वो होती हैं जो बेसिकली जिनका काम ही जेनिटल एरियाज़ की स्टडीज़ का होता है। तो ऐसा नहीं है कि सिर्फ Female की होती है, मेल की भी होती है, ठीक है, गायनेकोलॉजिस्ट। तो ये होता है कि 15% इनके स्टडी के अकॉर्डिंग कि जो 15% circumcised वुमन है वो मर जाती हैं सिर्फ इन्फेक्शन की वजह से या ब्लीडिंग की वजह से, और उसका कारण circumcised ही होता है, सरकम, ठीक है, समझ रहे हो कि म्यूटिलेशन ही उसका कारण होता है। और इन्होंने अपनी स्टडी के अकॉर्डिंग ये भी क्लेम किया है कि लगभग हज़ार औरतों में से जो जिनको म्यूटिलेट किया जाता है उनमें से 70 वुमन मर जाती हैं एज ए रिजल्ट, उनकी डेथ हो जाती है, हज़ार में से 70, ठीक है। तो यानी कि अगर 1000 औरतों के ऊपर ये हो रहा है तो उसमें से 70 औरतों की मौत हो जाती है, वो नहीं सहन कर पाती है, नहीं होता है, मेडिकली नहीं होता है, ये नॉन मेडिकली होता है। ओपन सोर्स होते हैं या डिस्मेनोरिया जैसी बहुत उनको बीमारी का आ, बीमारी हो जाती है, उनको पेन होता है, मेंस्ट्रुएशन में उनको बहुत पेन होता है क्योंकि उनके आ, शरीर में नेचुरली ब्लड की कमी हो जाती है। इनफर्टिलिटी जैसे आ, कारण भी हमें देखने को, रिजल्ट भी हमें देखने को मिलता है कि माँ नहीं बन पाती हैं औरतें। सेक्सुअल जो उनका प्लेजर होता है वो या तो डिक्रीज हो जाता है या बिल्कुल ही ख़त्म हो जाता है, और चाइल्ड बर्थ में कॉम्प्लिकेशंस आती हैं, दिक्कतें आती हैं।
अब लास्ट में सबसे दुखद बात यह है कि यूनाइटेड नेशंस का मानना है कि अगर khatna नहीं ख़त्म हुआ अभी के अभी, उसको रोका नहीं गया FGM को, तो 2030 तक, देखिए अभी 2021 चल रहा है, अगर हम रोक देते हैं इसी टाइम या अभी इसी साल में तो अच्छी बात है, बट अगर नहीं रुका तो 2030 तक लगभग अड़सठ मिलियन लड़कियां जो होंगी उनको इसके, इससे गुजरना पड़ेगा, वो भी सिर्फ India के अंदर, हम ग्लोबली बात नहीं करती हैं। तो 68 मिलियन का क्या मतलब हुआ? 68 million is equal to 68 multiply में 10, क्योंकि 10 लाख एक में होता है, तो 680 लाख। खैर, बहुत दुख की बात है, मुझे लिखते टाइम भी पढ़ते टाइम भी बहुत दुख आ रहा है और मैं आशा करूँगी कि ये रुक जाए तब तक, आ, मासूम बच्चियों को इसके गो थ्रू ना होना पड़े। और जो भी मेरे साथ यहाँ तक बने हुए थे उन सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। और प्लीज़ हमारे चैनल को जाकर सब्सक्राइब करें। अगर आपको कोई भी आपके मन में ऐसे ही टॉपिक आते हैं आप मुझे कमेंट में लिखकर बताएं, मैं उसी, इसी प्रकार के टॉपिक्स जिनसे मैं अवगत नहीं हूँ आप लोगों के लिए ज़रूर उस पर, आ, काम करके आप लोगों के सामने लेकर आऊँगी। उसके बारे में हर, अ, कंटेक्स्ट जो है उसका हर, अ, टाइप को उसके हर कोनों में जाकर उसकी खोज कर कर उसके ऊपर काम करूँगी, मैं आप लोगों को बताने की कोशिश करूँगी। सो।